अगर आप टैरो में Occultt में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, I also have a free webinar on this, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं वो क्लियर हो जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके लिए कन्वीनियंट है वो आप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2024 की लव टैरो रीडिंग। चलिए लिब्राज, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फेटल इवेंट। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में कुछ चीज़ें आपको ठीक नहीं लग रही हैं। कुछ के लिए Partner से रिलेटेड हो सकती हैं, कुछ के लिए Relationship से रिलेटेड हो सकती हैं, कुछ के लिए आपके पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड हो सकती हैं, जिनको आप इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं। और कहीं डीपर लेवल के लिए हो सकता है आपको इस चीज़ का एहसास हो कि भाई ये ठीक नहीं है, आपको इन चीज़ों पे अटेंशन देनी चाहिए और इस चीज़ को सॉल्व करना चाहिए, रिजॉल्व करना चाहिए। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको इस चीज़ की अवेयरनेस ही नहीं है। और जब भी ये कार्ड आता है, ये कार्ड एक तरीके से गाइडेंस देता है, वार्निंग देता है कि अगर आपने अभी इन चीज़ों पे अटेंशन दे के इनको रिजॉल्व नहीं किया, सॉल्व नहीं किया, ठीक नहीं किया, तो फिर आगे चलकर ये बहुत बड़ी हो सकती हैं, आपको बहुत परेशान कर सकती हैं। तो यहाँ पे देखिए ये कार्ड फिर से कहूँगी एक तरीके से एक गाइडेंस भी है, एक वार्निंग भी है और कुछ लिब्रास को हो सकता है इस चीज़ का एहसास है और इसीलिए या फिर otherwise three of pentacles reverse का कार्ड कहता है कि किसी अपने लव्ड वन या फिर कोई इंसान आपकी लाइफ में है जिन पे आप बहुत ट्रस्ट करते हैं, उनसे डिस्कस कर रहे हैं, इसी चीज़ के ऊपर बात कर रहे हैं, या फिर कुछ के लिए हो सकता है लिटरली आप प्रोफेशनल गाइडेंस ले रहे हैं, प्रोफेशनल हेल्प ले रहे हैं, काउंसलिंग ले रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप इस चीज़ को अवॉइड करके अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, अपने करियर पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और ओवरऑल के लिए देखिए थ्री ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप लोगों से ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, लोगों से ज़्यादा मिल रहे हैं।
एंड किसी कॉन्क्रीट मुद्दे के ऊपर, किसी बहुत एक you know relevant मुद्दे के ऊपर बात आप करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं या फिर कर रहे हैं तो कहीं उसका कुछ एक आउटकम नहीं निकल रहा है। एंड देखिए इसीलिए या फिर अदरवाइज मिड मे के लिए द वॉन्डरर का कार्ड कहता है डीपर लेवल के लिए मन ही मन एक लॉस्ट सी फीलिंग आपको हो सकती है। कभी-कभी होता है ना, सब कुछ हमारे आसपास ठीक है लेकिन हम कहीं आउट ऑफ द प्लेस खुद को महसूस करते हैं, हम कहीं खोया हुआ महसूस करते हैं, हम किसी चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे होते हैं, अटेंशन नहीं दे पा रहे होते हैं। एंड देखिए यहाँ पर टेम्परेंस रिवर्स का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि आप कहीं बहुत एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं, या तो कोई चीज़ आप टू मच कर रहे हैं या फिर टू लेस कर रहे हैं, यानी कि एक बैलेंस आप नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, या तो एक एक्सट्रीम वाली एनर्जीज हैं या फिर टू लेस वाली हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है तो किस चीज़ को लेकर आप एक्सट्रीम हो रहे हैं या फिर टू लेस हो रहे हैं, ये सब लिब्रास के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ट्राई कर रहे हैं अपने डिज़ायर्ड आउटकम को पाने के लिए, लेकिन कहीं you know कोई भी चीज़ वर्क नहीं कर रही है और थोड़ा सा आप परेशान हो रहे हैं। एंड मे के लिए queen of cups and complementary solidarity के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन आप अपने Partner के साथ एक यूनियन चाह रहे हैं, बहुत सॉलिड, बहुत स्ट्रॉन्ग एक बॉन्ड चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड किसी ना किसी लेवल पे इश्यूज मसले चल रहे हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी आप काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। कहीं you know एक over love, over care partner के लिए महसूस कर रहे हैं, या फिर, फिर से मैं कहूँगी कि कहीं इमोशनली बहुत बैलेंस्ड स्टेट ऑफ माइंड नहीं रहता हुआ दिख रहा है, मूड स्विंग्स आपके होते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है सफरिंग, और ये कार्ड कहता है कि मन ही मन कोई चीज़ आपकी या फिर इस Relationship से रिलेटेड या पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड उनको हर्ट कर रही है, उनको बुरी लग रही है, और ये सबके लिए फिर से मैं कहूँगी डिफर करेगा। एंड सरफेस लेवल के लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है शायद वो बहुत इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं। होता है ना कितनी बारी स्पेशली रिलेशनशिप्स में हम Partner के ऊपर अपनी इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स को लेकर काफ़ी डिपेंडेंट हो जाते हैं और हमें उनकी एक आदत सी हो जाती है, उनसे बात करे बगैर हमें दिन नहीं अच्छा लगता है। तो बहुत एक you know इस तरीके की डिपेंडेंसी हमारी हमारे Partner के ऊपर हो जाती है। तो हो सकता है इस चीज़ को वो रियलाइज़ कर रहे हैं और कहीं इस चीज़ से खुद को ओवरकम करना चाह रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि उनके मन में लव नहीं है, होगा उनके मन में बहुत लव होगा, फीलिंग्स होंगी, बट कहीं जो एक उनकी बहुत डिपेंडेंसी आपके ऊपर हो रही है कि भाई आपसे बात करे बगैर उनका दिन अच्छा नहीं निकलता है, या फिर आपसे कोई भी इशू मसला हो जाता है तो फिर वो बहुत परेशान हो जाते हैं। तो इस चीज़ को कहीं वो ओवरकम करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं।
और इसीलिए परेशान हो रहे हैं, या फिर अपने पर्सनल फ्रंट में मनी, पैसे को लेकर हो सकता है थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, या कोई हॉबी, कोई चीज़ परस्यू करना चाह रहे हैं तो थोड़े से किसी चीज़ को लेकर मायूस होते हुए दिख रहे हैं। फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि मिड मई में उनको ऐसा लग सकता है कि भाई चीज़ें ठीक नहीं हो रही हैं, एक अनफेयर सी एनर्जीज वो महसूस कर सकते हैं। अब देखिए ये अनफेयर सी एनर्जी सब लिब्रास के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपकी तरफ से एक अनफेयर एनर्जीज महसूस कर रहे हैं, भाई उनको लग रहा है जितना एक टाइम, अटेंशन, एनर्जी आपको उनको देनी चाहिए आप नहीं दे रहे हैं, या फिर देखिए कोई भी और रीज़न हो सकता है, आपने उनसे कोई बात छुपाई, ट्रांसपेरेंसी नहीं मेंटेन करी। अगेन जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। लेकिन कहीं या तो आपकी तरफ से एक अनफेयर एनर्जीज महसूस कर रहे हैं, या फिर उनको खुद के लिए ही लग रहा है कि भाई जितना उनको टाइम, अटेंशन, एनर्जी आपको देनी चाहिए थी उन्होंने नहीं दी। या देखिए अगेन ये एक चीज़ मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सब लिब्रास के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रह सकते हैं और कुछ के लिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस की वजह से एक अनफेयर एनर्जीज वो महसूस कर रहे हैं। अगेन एग्जाम्पल के तौर पे हो सकता है लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है, या फिर एक्सटर्नल फ्रंट पे कोई भी ऐसी चीज़ हो रही है। एंड डीपर लेवल के लिए करेज ऑफ लव का कार्ड कहता है हो सकता है मन ही मन उनको इस चीज़ का एहसास हो रहा हो कि भाई बहुत करेजियसली चीज़ों को डील करना पड़ेगा, अगर डर गए, घबरा गए तो फिर इश्यूज, मसले बढ़ेंगे। और ये करेज या तो वो रख रहे हैं या फिर रखना चाह रहे हैं, नहीं रख पा रहे हैं, और इसीलिए भी हो सकता है कि अनफेयर एनर्जीज वो महसूस कर रहे हैं। एंड देखिए कहीं एंड मे के लिए limitation and knight of swords के कार्ड्स कहते हैं कि एक मूवमेंट, एक शिफ्ट उनकी तरफ से आता हुआ दिख रहा है। और देखिए ये बहुत सडन तरीके से भी शिफ्ट और मूवमेंट उनकी तरफ से रह सकता है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि वो ट्रैवल कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा स्टक अगर वो इस Relationship में महसूस कर रहे थे तो कहीं चीज़ों को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, खुद आगे बढ़ रहे हैं। इन द प्रोसेस काफ़ी ब्लंट, काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड उनका कम्युनिकेशन रह सकता है और पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर वो कंफ्यूज हो रहे थे तो कहीं एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए लिमिटेशन का कार्ड कहता है कि कहीं you know जो भी मूवमेंट वो कर रहे हैं एक्चुअली कोई चीज़ उनको लिमिट कर रही है, रिस्ट्रिक्ट कर रही है, उसको भी ओवरकम करना चाह रहे हैं। अब ये लिमिटेशन, ये रिस्ट्रिक्शन सब लिब्रास के Partner के लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए हो सकता है सोसाइटी, रिलीजन की तरफ से लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस हैं, उनको वो फाइट करना चाह रहे हैं, उनसे ओवरकम करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए उनके माइंड की लिमिटेशंस हो सकती हैं, यानी कि उनका थॉट प्रोसेस, बिलीफ सिस्टम हो सकता है। तो फिर से देखिए जो भी चीज़ मेरे माइंड में आई, मैंने कहा किसी लिमिटेशन को जो कि उनको अगेन रिस्ट्रिक्ट कर रही है उसको वो ओवरकम करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं।
अब ये आगे बढ़ना सब लिब्रास के Partner के लिए डिफर करेगा। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, कुछ के लिए हो सकता है कि किसी भी चीज़ को लेकर अगर स्टक महसूस कर रहे हैं, उसमें से खुद को बाहर निकाल रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि ट्रैवल कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है इस Relationship से थोड़ा सा you know आगे बढ़ना चाह रहे हैं। एंड that doesn't mean कि ब्रेकअप हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे एक भी ब्रेकअप का कार्ड नहीं है, तो प्लीज़ इस तरीके से ना लें। कभी-कभी होता है ना, इंसान थोड़ा सा अलूफ रहना चाहता है या फिर अपने लिए स्पेस चाहता है, तो ऐसी सी भी एनर्जीज रह सकती हैं। अब देखते हैं कि मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे द फूल का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक केयरलेस हो रहे हैं, केयर फ्री हो रहे हैं, या फिर किसी भी चीज़ में बंधना नहीं चाह रहे हैं, या फ्रीडम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रह रही है और चीज़ों को बहुत कैजुअल ले रहे हैं, चीज़ों को बहुत फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं। अगर आपका Relationship इस कगार पे है जहाँ पे कमिटमेंट आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन से चाह रहे हैं, तो कहीं मई स्टार्टिंग में वो कमिटमेंट आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन को नहीं देना चाह रहे हैं। और अगर ये ऑलरेडी कमिटेड Relationship है तो बहुत कैजुअल चीज़ों को ले रहे हैं, बहुत फॉर ग्रांटेड चीज़ों को ले रहे हैं। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज द यंग ब्राइड का कार्ड कहता है शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। ऐसा लग सकता है कि भाई you know self respect को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है, या फिर सामने वाले ने उतना वैल्यू नहीं करा आपके ओपिनियन को, या फिर आपको उतना ज़्यादा you know आपकी कदर नहीं करी। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी यहाँ पे डेथ रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक थोड़ी सी क्लिंगी सी, एक थोड़ी सी जिद और स्टबन वाली एनर्जीज रह रही हैं, जहाँ पे किसी चीज़ को एंड करके नई बिगनिंग करने की ज़रूरत है, या फिर जो भी चीज़ें इस Relationship में इश्यूज मसले क्रिएट कर रही हैं उनको लेट गो करने की ज़रूरत है, और आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं लेट गो कर पा रहे हैं। बहुत ज़्यादा एक अटैचमेंट या फिर बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को या कोई भी चीज़ हो सकती है टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं। और डीपर लेवल के लिए हैप्पीनेस इज टू लव का कार्ड कहता है सरफेस लेवल पे जो भी हो रहा हो, मन ही मन आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए बहुत प्यार है। आप दोनों को ही इस चीज़ का एहसास है कि दूसरे जन की प्रेजेंस ही लाइफ में हैप्पीनेस लेकर आती है और सामने वाले का जो लव है वही सोर्स ऑफ हैप्पीनेस है, तो उसको मेंटेन करना चाह रहे हैं, उसको किसी भी हालत में नहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना चाह रहे हैं। एंड में के लिए अगेन देखिए गेम ऑफ लव का कार्ड कहता है कि मन ही मन Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, ग्रोथ प्रोग्रेस चाह रहे हैं और कैसे you know चीज़ें बेहतर हों उस पर फोकस करना चाह रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए हाई प्रीस्टेस का कार्ड कहता है शायद आप दोनों में से कोई एक विड्रॉ कर रहे हैं, उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। इसके लिए सब लिब्राज और उनके Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन हाई प्रीस्टेस का कार्ड कहता है या तो एक ट्रांसपेरेंसी आप दोनों में से कोई एक नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, किसी चीज़ को छुपा रहे हैं, सीक्रेसी मेंटेन कर रहे हैं, या काफ़ी विजडम से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं और इसीलिए या फिर इसके अलावा कोई और भी रीज़न हो सकता है। बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं ले रहे हैं। थोड़ा सा एक you know जैसे मैं बोलूँगी कि इंटरैक्शन, बातचीत, इन्वॉल्वमेंट एंड मे में आप दोनों के बीच में नहीं रहती हुई दिख रही है। इसके बावजूद कि डीपर लेवल में प्यार है, मोहब्बत है, Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं, ग्रोथ प्रोग्रेस Relationship में चाह रहे हैं। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए मई 2024 की लव Tarot रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।